टीम इंडिया बारबाडोस से भारत लौट आई है। उनतीस जून को मेंस टी ट्वेंटी विश्व कप जीतने वाली विजयी टीम गुरुवार सुबह नई दिल्ली के आईजीआई एयरपोर्ट पहुँची। rohit sharma की अगुवाई वाली टीम ने शनिवार को केंसिंग्टन ओवल में रोमांचक फाइनल में दक्षिण अफ्रीका को सात रन से हराकर दूसरी बार टी ट्वेंटी विश्व कप अपने नाम किया। लेकिन तूफान बेरिल के कारण उनकी घर वापसी में थोड़ी देरी हो गई। बीसीसीआई की टीम के लिए एक विशेष चार्टर्ड एयर इंडिया Flight की व्यवस्था की गई। Boeing triple seven flight Newark New Jersey से बुधवार तड़के ब्रिजटाउन के ग्रांटली एडम्स इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुँची। इसके बाद विशेष विमान स्थानीय समयानुसार सुबह सात बजकर पचास मिनट पर ब्रिजटाउन से रवाना हुआ, जिसमें भारतीय टीम के सहयोगी कर्मचारी, खिलाड़ियों के परिवार, बीसीसीआई के अधिकारी और 22 यात्रा करने वाले मीडियाकर्मी भी मौजूद थे। दरअसल बीसीसीआई ने सोशल मीडिया के सबसे चर्चित प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो शेयर किया है, जो कि अब सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है और फैंस को भी काफी ज्यादा पसंद आ रहा है। उस वीडियो में Flight में भारतीय players T twenty world cup trophy के साथ मस्ती करते हुए नजर आ रहे हैं। rohit sharma, viratkohli, Mohammed Siraj, Rishabh Pant, Suryakumar Yadav और उनकी पत्नी अक्षर पटेल, अर्शदीप सिंह इस वीडियो में देखे जा सकते हैं। खिलाड़ी वीडियो में नजर आ रहे हैं। Trophy के साथ प्लेयर्स फोटो भी खिंचवा रहे हैं और जमकर मस्ती करते हुए देखे जा सकते हैं। नई दिल्ली में उतरने के बाद टी ट्वेंटी विश्व कप जीतने वाली टीम आईटीसी मौर्य होटल के लिए रवाना हुई और फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलेगी। आपको बता दें कि विजेता भारतीय टीम दोपहर दो बजे नई दिल्ली से उड़ान भरने के बाद शाम चार बजे मुंबई पहुंचेगी। मुंबई में विजयी team national centre for performing arts से ओपन बस में सवार होगी और शाम पाँच बजे से सात बजे तक विजय परेड में भी शामिल होगी। विजय परेड मरीन ड्राइव से होकर wankhedestadium में समाप्त होगी। इस दौरान प्रशंसकों को अपने पसंदीदा खिलाड़ियों की एक झलक देखने को मिल जाएगी। इसके बाद शाम सात बजे से साढ़े सात बजे तक wankhedestadium में विजयी भारतीय टीम के सम्मान में एक छोटा सा समारोह भी आयोजित किया जाएगा और फिर खिलाड़ी अपने होटल चले जाएंगे। आपको बता दें कि बीसीसीआई के उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला के मुताबिक भारतीय टीम सुबह छह बजे दिल्ली पहुंच चुकी है। इसके बाद सुबह ग्यारह बजे अब वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने वाली है। इसके बाद rohit sharma and company special विमान से मुंबई के लिए रवाना होंगे। यहां उनके सम्मान में विजय परेड का आयोजन भी किया जाएगा और उसके अलावा उन्होंने बताया कि wankhedestadium में भारतीय टीम को बीसीसीआई की तरफ से घोषित एक सौ पच्चीस करोड़ की इनामी राशि भी दी जाएगी। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।